मार्च 2020 में शुरू हुआ corona संक्रमण का कहर 2021 के आते आते अभी कुछ हद तक थमा ही था। क्या फिर मानव जाति पर corona स्ट्रेन और परिंदों पर बर्ड फ्लू का साया मंडरा रहा है। फिलहाल हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरला और राजस्थान की सरकारों ने राज्य में तेजी से फैल रहे बर्ड फ्लू संक्रमण की पुष्टि कर दी है, लेकिन अभी तक महाराष्ट्र राज्य में इस संदर्भ में सरकार की ओर से किसी भी तरह की सूचना जारी नहीं हुई। ऐसा नहीं कि राज्य में परिंदों की मौतें नहीं हो रही, यहाँ पर भी बड़े पैमाने पर बतख, मुर्गियां सहित अन्य परिंदों की बड़ी संख्या में अचानक मौत की खबरें सामने आ रही है। सोशल मीडिया में इस ताल्लुक से कई वीडियो क्लिप काफी हद तक वायरल हो रही है। विदर्भ में भी इसका खासा असर दिख रहा है। यवतमाल जिले के दिग्रस शहर और परिसर की मुर्गी पालन व्यवसाय करने वाले कई लोग कथित बर्ड फ्लू संक्रमण से आर्थिक नुकसान उठा रहे हैं। आए दिनों बड़ी संख्या में मुर्गियों की मौतों से बेजार लोग सकते में पड़ गए हैं।
पता नहीं हमारे कौन सी बीमारी है वो। बहुत मुर्गियाँ मर रही हमारे यहाँ कुत्तों को खिला रही तो कुत्ते भी मर जा रही। ये पता नहीं हमारे कौन सी बीमारी है।
हाँ सर, अभी तक हमारे बीस पच्चीस मुर्गियाँ मर गई है सर और आजू बाजू की जितने भी सारे मुर्गियाँ हर हर रोज़ पाँच छः मुर्गियाँ मर रही है सर। हमारे आगे कुत्ते भी मर रहे हैं सर। तो समझ नहीं आ रही बीमारी कौन सी है। रोज़ के बीस पाँच दस मर मर रहे हैं सर और ऐसे पूरे कंप्लीट हमारे बीस पच्चीस मुर्गियाँ मर रहे हैं अभी तक।
बर्ड फ्लू के चलते लगातार जारी परिंदों की मौत की खबर से संबंध में शनिवार को सरकारी छुट्टी होने से पंचायत समिति के पशु संवर्धन विभाग से कई अधिकारी जानकारी नहीं मिल सकी। बहरहाल परिंदों की अचानक मौत न सिर्फ पक्षी प्रेमियों और पर्यावरणवादियों के लिए चिंता का विषय है, बल्कि मुर्गी या बतख पालन के शौकिया या व्यावसायिक तौर पर अंजाम देने वाले लोग भी इसे आफत की वजह से आर्थिक नुकसान उठा रहे हैं। देखना होगा कि बीते साल corona के रूप में इंसान के बाद अब 2021 में बर्ड फ्लू की शक्ल में परिंदों पर आई इस नई बला का ऊंट किस करवट बैठता है। INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।